Hello everyone, good evening, welcome to Shiksha Vidhi. Good evening तो नहीं, सही मायने में गुड नाइट बोलने का टाइम है, ठीक है। रात के 1:15 हैं जब वीडियो आपको मिलेगी। शायद ये मुझे नहीं पता, मैं अपलोड पे डाल के छोड़ दूंगा, सुबह अपलोड होगी कब होगी मुझे नहीं पता, बट ठीक है, anyway you will get the video. मैं पूरा टॉपिक नहीं पढ़ा रहा हूँ, पहली बात ये समझ लेना, मैथ्स फैकल्टी हूँ तो वो एक्सपेक्टेशन लेके मत बैठना, काफ़ी अच्छा पढ़ाऊंगा, टेंशन मत लो, वो वाली बात नहीं है। मतलब पॉइंट इसकी, मैं एक शॉर्ट सेशन दे रहा हूँ बस 5-4 मिनट का, और हिस्टोरिकल बैकग्राउंड सिखा के जाऊँगा। 2-4 मिनट की जो वीडियो बनेगी उसके अंदर तुम्हारे 4 नंबर पक्के हो जाएंगे, 2 क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। ये मेन बात है, राइट। मैंने कुछ पॉलिटी के शॉर्ट सेशन पहले भी डाले हुए हैं, इमरजेंसी के था और देखा था आपने, तो एज पर कुछ बच्चों ने कहा था कि आप और बना दो, तो मैं शॉर्ट सेशन ले रहा हूँ बस, आगे भी करवा दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, पर मैं शॉर्ट फॉर्म में ही कराऊंगा, बस 5-5 मिनट में थोड़े बहुत फैक्ट बता दिए। तो आज इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखते हैं। तो फंडामेंटल राइट क्या है, अगर मैं इसके कॉमन सी बातें करूँ वो सबको पता भी है, फिर मैं लिखता हूँ। जैसे मौलिक अधिकार या फंडामेंटल, हिंदी में मौलिक अधिकार कहोगे आप इसको। मैं बाद में कोशिश करता हूँ कि जो स्लाइड्स है इसको एक PDF में कन्वर्ट करके भी अपने Telegram पे अपलोड कर दूंगा, ठीक है। कोई बच्चा नया है बाई चांस, नहीं तो मेरे पास होते ही नहीं है, बट Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, इन केस आप नीचे तो वहाँ ज्वाइन कर सकते हो अगर ज्वाइन नहीं है Telegram का चैनल तो, आपके अपने बेनिफिट के लिए ऑब्वियसली। मौलिक अधिकार या फंडामेंटल राइट संविधान के पार्ट 3 में है, कॉन्स्टिट्यूशन का भाग 3 है, ये हम जानते हैं सारे के सारे। जो भाग 3 है इसको मैग्ना कार्टा कहते हैं, ठीक है, it is called as Magna Carta. अभी मैग्ना कार्टा क्या चीज़ है वो हम बाद में देख लेंगे, वो सुन लेंगे उस चीज़ के बारे में क्या है, समझ लेंगे आराम से। तो मौलिक अधिकार पार्ट 3 में आर्टिकल्स का जिक्र जरूर आएगा, तो आर्टिकल 12 से लेके आर्टिकल 35 तक ये डिफाइंड है, ठीक है। अब थोड़ा सा समझते हैं जो फंडामेंटल राइट है इनका मेन पर्पज क्या है। तो ये व्यक्ति के ऑल अराउंड डेवलपमेंट, जिसको आप हिंदी में चहुमुखी विकास कहते हो, ये उसके लिए बनाए जाते हैं। इस चहुमुखी विकास में यानी 4 टाइप का जो डेवलपमेंट है, मेजर क्या क्या होता है आपका, फिजिकल यानी भौतिक विकास जिसमें आप पैसा वैसा कमाना ये सब, बौद्धिक यानी आपका इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट, और नैतिक यानी आपका जो मॉरल डेवलपमेंट है, और आध्यात्मिक यानी आपका इंटरनल स्पिरिचुअल डेवलपमेंट है। इस टाइप के राइट्स आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। ये इनका मेन पर्पज क्या होता है फंडामेंटल राइट का, इसकी सरकार कोई भी हो अपनी मनमानी करके किसी भी इंसान के राइट्स को ऑप्रेस ना कर सके, दबा ना सके, किसी के साथ शोषण या अन्याय ना हो, ये सुनिश्चित करना फंडामेंटल राइट का काम है। और आप कहोगे सरकार तो कुछ भी कर सकती है, बात तो बिल्कुल ठीक है, सरकार कर सकती है। इसीलिए जो फंडामेंटल राइट के अब गारंटर है, यानी फंडामेंटल राइट तो मिल गया हमें, पर इनकी सुरक्षा कौन करेगा, गारंटी कौन देगा इनकी हमें? तो इनकी गारंटी डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट या स्टेट में हाई कोर्ट से दी जाती है। ये भी पूरा पढ़ा दूंगा। सुप्रीम कोर्ट में जो आर्टिकल 32 है अपना रिट्स का, और हाई कोर्ट में आर्टिकल 226, ये हमारे फंडामेंटल राइट के गारंटर है। ये सुनिश्चित करते हैं किसी के मूल अधिकार का उल्लंघन अगर सरकार ने किया है इन केस, तो कोर्ट वहां पे हमें ये प्रोवाइड करेगा सिक्योरिटी। ठीक है, तो इसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड जहां जहां से क्वेश्चन बनते हैं वो कौन कौन से हैं। तो सबसे पहले मौलिक अधिकार सबसे शुरू कहां हुए थे? फर्स्ट ऑफ ऑल, सर्वप्रथम जो टर्म आप पढ़ रहे हो मौलिक अधिकार या मूल अधिकार, ये सर्वप्रथम आए कहां थे, इनका जिक्र कहां मिलता है सबसे पहले? तो ये आए थे यूनाइटेड किंगडम, जिसको आप ब्रिटेन के नाम से जानते हैं। देखो आप आर्ग्यू मत करना किसी से भी, कोई कहेगा फ्रांस में ऐसा हुआ था, मैं पूरा प्यार से समझाऊंगा आपको, ठीक है, जेन्युइन फैक्ट है। पेपर में जो बता दूं वही टिक करने, किसी और के सुन के कुछ और टिक करोगे वो आपकी अपनी गलती होगी, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होगी, सीधी बात है। जो मैं बताऊंगा उसको समझ लेना, मार्क्स उससे बनेंगे। यूके के अंदर, ब्रिटेन के अंदर जो ये शब्द है, क्या शब्द है? मौलिक अधिकार, ये और कब इस्तेमाल हुआ था? 1215 में। ये आफ्टर क्राइस्ट की बात चल रही है ना, बिफोर क्राइस्ट नहीं है, तो एनो डोमिनी जो शब्द आप यूज करते हो, ठीक है, ईसा के बाद की बात है। 1215 में क्या हुआ था उस टाइम ब्रिटेन में राजा, ये आपको पता है कि मोनार्की सिस्टम चल रहा है, राजतंत्र चला हुआ इस टाइम पे, ठीक है। तो वहां के जो किंग है उस टाइम, जनता ने उनको बाध्य कर दिया, मजबूर कर दिया। किंग का नाम है जॉन, तो राजा का नाम पूछे, राजा का नाम याद रखना, जॉन नाम के राजा थे, 1215 की बात है ये। तो उनको क्या बाध्य किया, वो जो पत्र था, हस्ताक्षर पत्र जो आप कहते हैं लिखा हुआ, उसका नाम होता था मैग्ना कार्टा। तो ये शब्द आता कहां से है भाई? मूल अधिकार जहां भी आएंगे उसको मैग्ना कार्टा ही क्यों कहा जाएगा? जब भी कोई इसके ढंग को समझता है ना, आपको ऑटोमेटिक से पॉइंट क्लियर हो जाता है एक्चुअली। जैसे बजट है, अभी बजट क्या चीज है भाई? फाइनेंशियल लेन देन, पर बजट का तो फाइनेंशियल लेन देन में कोई जिक्र ही नहीं होता। तो पहली बार वो बजट पेश किया, चमड़े के एक थैले में था, उसको बजट बोला गया, तो बजट खोला, ऐसे हंसने लगे लोग। इंग्लैंड में कहानी बनी तो उसको बजट नाम रख दिया उस चीज का। ठीक वैसे Magna Carta, actually Magna Carta क्या, हस्ताक्षर पत्र। राजा बोल देते हैं कि हम जनता को ये फलाना फलाना अधिकार देंगे, मुख्य रूप से बोल दिया। बाद में कहा क्या गारंटी है, लिखित में कहा है? <laughs> तो जनता ने कहा ऐसा बेवकूफ मत बनाओ हमें, बहुत हो गया है। 1215 के अंदर जनता ने क्या कहा, जो राजा थे उनको मजबूर कर दिया विद्रोह करके कि खड़े हुए एक मैग्ना कार्टा मतलब हस्ताक्षर पत्र, कि आप ऐसा मत बोलो, आप हस्ताक्षर करके दो हमें, ठीक है। अब ये अलग अलग टाइम पे देखो, पहली बार इस्तेमाल कब होता है? 1215 में, और 1689, दो अलग अलग बातों को समझ लेना दोनों चीज। ये भी ब्रिटेन के टाइम अभी किसी और कंट्री के अंदर हम नहीं घुसे हैं अभी, मैं सारी चीज बताऊंगा, शांति रखना। ये ब्रिटेन का टाइम अभी तक, ठीक है। तो दो चीजें आई, एक तो है मैग्ना कार्टा, यानी जो भी मौलिक स्वतंत्रताएं हैं, मौलिक स्वतंत्रता प्रदान करो, प्रदान करनी है। पहली बार इसका जिक्र या सम्राट को बाध्य कब किया जाता है? कब किया जाता है? 1215 में। और ऑफिशियली इसको हस्ताक्षर पत्र में, यानी अब उनके साइन ले लिए रिटर्न में, ये कब कन्वर्ट होता है? 1689 में ब्रिटेन के अंदर ही। फिर आप एक आगे चल के पढ़ते हो ये चीज कि ये दोनों जो चीजें हैं मोनार्की सिस्टम के अंदर हुई, अभी ये कंप्लीटली आपका कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम नहीं बना है। उसके बाद आगे चल के एक जिक्र आएगा ईयर का, जिससे क्वेश्चन पूछेगी SSC 1789। आपको हाँ ये बात सुनी सुनी लग रही है कुछ, फ्रांस में क्रांति हुई थी, फ्रांस रिवोल्यूशन थी। तो फ्रांस क्रांति में तीन टाइप के शब्द आप लोग सुनते थे, आपको याद हो तो बताना क्या कहते हैं, बोलो बोलो बोलो। अच्छा लाइव नहीं चल रही, मैं ही बोल देता हूं। स्वतंत्रता, इंडिपेंडेंस, समानता यानी इक्वेलिटी, और बंधुता यानी फ्रेटर्निटी। तो ये तीन शब्द फ्रांस की क्रांति में इस्तेमाल होते हैं। और इसी के साथ फ्रांस की इस क्रांति के साथ जो फंडा FR लिखूंगा मैं, फंडामेंटल राइट, इनको संवैधानिक रूप से, देखो अब बात आती कॉन्स्टिट्यूशन की, संवैधानिक रूप से यानी एक कॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से, एक विधिक तरीके से पहली बार इनकी जो मान्यता है अप्रूव हुई थी। तो लीगल तौर पे ये पहली बार फ्रांस में इनका जिक्र आया। तो ये दो क्वेश्चन बनेंगे कि पहली बार मैग्ना कार्टा शब्द कहां इस्तेमाल हुआ, तो फ्रांस में टिक करना, ब्रिटेन करना। पहली बार जो स्वतंत्रता है वो कहां प्रदान की गई, मौलिक अधिकारों के रूप में, ब्रिटेन में 1215 में। पहली बार राजा ने हस्ताक्षर कब किए, 1689 में। और संवैधानिक रूप से कॉन्स्टिट्यूशनल फॉर्म के अंदर ये फ्रांस के अंदर जो तीन शब्द आए तब इसका जिक्र आया। और उसके बाद 1791, अब फाइनली आप पढ़ते यूएसए, जब अमेरिका में संविधान लिखा गया तो उस संविधान में लिखित रूप से यह अधिकार पत्र सामने आया मौलिक अधिकार का। तो फ्रांस ने 1789 में और अमेरिका ने 1791 में जो फाइनल आपके मौलिक अधिकार या फंडामेंटल राइट प्रोवाइड किए। और ये आपको पता है जो भारत ने फंडामेंटल राइट्स उठाए हैं वो कहां से उठाए हैं, अमेरिका से। अपना जो फंडा है वो अमेरिका का है। अब इसी चीज का ये इंटरनेशनल बैकग्राउंड था, तो इंडियन हिस्टोरिकल बैकग्राउंड से काफी सारे क्वेश्चन बनते हैं जिसका आपको बहुत कम पता होगा। तो अलग अलग ईयर्स की बात आती है। 1895, 1895, सबसे पहले कब, 1895 एक संविधान विधेयक था। इसमें अलग अलग गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आते रहते टाइम टाइम। तो इस संविधान विधेयक में जो कब पारित हुआ है, 1895 में भारत में मौलिक अधिकार की मांग उठी पहली बार। तो याद रखना आप इसको, वो कहीं याद करो जवाहरलाल नेहरू वाला केस, वो बहुत आगे चल के आएगा अभी। मौलिक अधिकार या फंडामेंटल राइट की पहली बार जो मांग उठाई गई थी वो कब उठाई गई थी? 1895 के संविधान विधेयक के थ्रू, ठीक है। उसके बाद 1925 आएंगी भी वो चीजें जिनका आप वेट कर रहे हो। 1925 एक नाम और आप सुनते हो, एनी बेसेंट। यस, हिस्टोरिकल नाम है, ये आप सबने सुना हुआ है। तो एनी बेसेंट ने क्या किया, ईयर याद रख लोगे, 1925, कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिया बिल, और एक 1928 की रिपोर्ट है। ये 1928 की रिपोर्ट है ना, ये वो है जिसको आप सुनते हो नेहरू रिपोर्ट। तो मांग नहीं, जिक्र आया है, दो अलग अलग बातें हैं। मांग पहली बार कब उठ चुकी है? 1895 में। दो रिपोर्ट्स आती हैं, एनी बेसेंट की 1925 के अंदर, नेहरू रिपोर्ट 1928 के अंदर। एनी बेसेंट वाला नाम याद रखना, कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिया बिल, मौलिक अधिकारों का प्रावधान वगैरह जिक्र हमने किया यहाँ पर। और फाइनली कांग्रेस के ईयरली सेशन होते हैं, सबको याद है, वार्षिक अधिवेशन। तो 1931 का जो अधिवेशन था और इसके जो हेड थे, अध्यक्ष थे, वो कौन थे बताओ, कमेंट कर दिया करो। अच्छा सॉरी, लाइव नहीं है, okay. Vallabh Bhai Patel, the iron man of India, Sardar Vallabh Bhai Patel. तो इन्होंने 1931 में जो अधिवेशन हुआ था कराची के अंदर हुआ था, आपको याद होगा सबको। इस अधिवेशन के अंदर मौलिक अधिकारों की ऑफिशियल मांग की गई थी, फंडामेंटल राइट कांग्रेस ने मतलब अपनी डिमांड में शामिल कर लिया था कि अब हम भी अंग्रेजों के सामने मांग रखते हैं कि हमें फंडामेंटल राइट प्रोवाइड हम करेंगे, मतलब ठीक है। और मूल अधिकारों का अगर ये पूछे ड्राफ्ट किसने तैयार किया था, प्रारूप क्या होना चाहिए, ड्राफ्टिंग क्या होनी चाहिए, तो ड्राफ्ट किसने तैयार किया मूल अधिकारों का? जो हेड है वो नहीं, जवाहरलाल नेहरू, ड्राफ्टिंग उन्होंने तैयार की। और फाइनल जो संविधान के अंदर आज आप वर्तमान रूप देखते हो, ये भी याद रखना, 1945 के अंदर तेज बहादुर, नाम याद रह जाएगा, तेज बहादुर, अब कहीं इंग्लिश में नाम इंग्लिश में नहीं होते भाई। तेज बहादुर ने फाइनली अपनी रिपोर्ट के अंदर कहा था कि भाई भारतीय संविधान में शामिल कर लो इसको, जो संविधान आप बनाने जाओगे उस संविधान में मौलिक अधिकार होने चाहिए। तो संविधान में किसकी सिफारिश मानी जाएगी? तेज बहादुर की सिफारिश। फिर कुछ उपसमितियां बनी और ये सारी कहानी मतलब यहाँ पे शामिल की गई। ये सारा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है। फिर एक और डेट आपको याद होनी चाहिए अगेन, 10 दिसंबर। आपको हाँ तो ये अपना मानवाधिकार दिवस है, क्या बड़ी बात है। तो 10 दिसंबर 1948 जो अपना यूएन है, यूनाइटेड नेशन, जो इनकी महासभा होती है, इस महासभा ने 10 दिसंबर 1948 से मानवाधिकार का जिक्र किया और मानवाधिकार दूसरा। तो ये जो ह्यूमन राइट्स का फंडा है, ये फंडामेंटल राइट वाली चीज है जो महासभा यूएन की है। इसमें कुल मिला के याद रखना 30 आर्टिकल है। ये अगेन वही चीज किताबों में नहीं दिखेंगे आपको, 30 आर्टिकल्स, ठीक है। और इसमें से इंपॉर्टेंट 3 आर्टिकल हैं जिनका क्वेश्चन SSC पूछेगी आपसे। आर्टिकल 26, ये भारतीय संविधान नहीं है, यूएन के जो ह्यूमन राइट्स है मैं उनकी बात कर रहा हूं। कहीं बाहर जाकर कुछ भी बोल दो कि सर ने ये कहा था, ये कहा था, हमारा गलत करवा दिया, ये अलग है। आर्टिकल 21 और आर्टिकल 25, बताओ दोबारा रिपीट करो, कहां के बता रहा हूं मैं। यूएन में जो फंडामेंटल राइट्स या ह्यूमन राइट्स प्रोवाइड किए गए 30 आर्टिकल के अंदर लिखे गए, वो कुल मिला के 30 आर्टिकल है ह्यूमन राइट्स के ऊपर। आर्टिकल 26, आर्टिकल 21, आर्टिकल 25 इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल 26 है right to education. Last time कह रहा हूं, भारतीय संविधान से मत जोड़ना, ह्यूमन राइट्स इंटरनेशनल बता रहा हूं यूएन की। तो राइट टू एजुकेशन भारतीय संविधान ने भी दिया है, लेकिन भारत फिर भी उसको फॉलो ना करे तो कौन हैंडल करेगा उसको? सीधी बात है, शिक्षा का अधिकार फिर कौन देखेगा? यूएन देखेगा। आर्टिकल 21 राइट टू इक्वालिटी, लोक नियोजन का जो अवसर आप देखते हो, राइट टू इक्वालिटी की सामान्य सार्वजनिक सेवा सारे प्राप्त करेंगे, सरकार से जितनी सेवाएं मिलेंगी वो सबको मिलेंगी समान रूप से। और आर्टिकल 25 राइट टू फूड, भोजन का अधिकार, ये यूएन का जो कॉन्स्टिट्यूशन है जहां ह्यूमन राइट्स मेंशन्ड है उसके 3 आर्टिकल, कुल 30 आर्टिकल है उसके अंदर। तो मैंने इंटायरली इसका जो कंप्लीट सिस्टम है वो आपको डिस्क्राइब कर दिया एक शॉर्ट फॉर्म के अंदर। वही सारे फैक्ट नोट कर लेना, अच्छे से याद कर लेना, तुम्हारे 4 नंबर पक्के हो जाएंगे जो तुम्हारी बुक्स में दिखाई नहीं देंगे। उसके बाद कुछ आर्टिकल्स पढ़ा दूंगा आके। तब तक all the best to all of you, thanks for watching. Video अच्छी लगे तो किसी शेयर करना, ना लगे तो मत करना। Till then good night, bye bye.